आप देख रहे हैं प्रग्याक का पणना मास्क ना लगाने पर पहली बार में 1,000 रुपए जुर्माना रखा गया है दूसरी बार मास्क ना लगाने पर 10,000 रुपए जुर्माना रखा गया है पूरा दिन सढकों पर वसूली चल रही है ठीक है आपने अपनी तरफ से वसूली कारेकरम शुरू कर दिया है लेकिन अस्पताल में बेड ना मिलने पर सरकार पर कितना जुर्माना होना चाहिए वेंटिलेटर ना मिलने पर सरकार पर कितना जुर्माना होना चाहिए कोरोना टेस्ट ना होने पर सरकार पर कितना जुर्माना होना चाहिए शमशान में मुर्दा जलाने के लिए लकडिया ना होने पर सरकार पर कितना जुर्माना होना चाहिए शम्शानों में दिन दिन भर मुर्दा जलाने की वेटिंग के लिए सरकार पर कितना जुर्माना होना चाहिए जितने मंत्री और ये मुख्यमंत्रीों ने बंगाल से कोरोना लाकर फेलाया है उन पर कितना जुर्माना होना चाहिए बंगाल में बिना मास्क महिने भर सी घूम रहे नेताओं पर पढ़ रहे के हिसाब से कितना जुर्माना होना चाहिए क्या सरकारों की कोई जवाब देही बची है देश में क्या सरकारों से सवाल पूछने वाला पचा है कोई देश में क्या कोई पूच सकता है कि एक साल से देश कोरोना महामारी जहल रहा है आपने पूरे देश में कितने नए हॉस्पिटल बनाए हैं अगर नहीं बनाए तो क्यों नहीं बनाए हैं कै कोरुना आपदा में घिरे देश को 1,000 करोड के नए संसदभवन की ज़रूरत थी, कै देश को 300 करोड के नए BGP दफ्तर की ज़रूरत थी, क्या देश को ततकाल 1,100 करोड के रम मंदर की अवस्यक्टत थी, मंदर के लिए चंदा मांगा जा सकता है, तो हॉस्पिटल बनाने के लिए भी सरकार चंदा मांग सकती थी, लेकिन अस्पताल बनाने की नियत नहीं थी, मूर्ती बनाने की नियत थी, तो बना दी, सरकारों ने अस्पताल नहीं बनवाए, क्या इस देश की पबलिक सरकारों पर कोई जुर्माना लगाएगी, क्या कोरो कि दवाईयों की जरूरत थी कुछ दवाईयां बनाएं भी तो वावाही के चकर में विदेश भेच दी आदे अधूरे तीका करन में देश अभी अटका हुआ है और यह कैसे तीका बनाया है जिसे लगाने के बाद भी कुरुना हुआ जा रहा है क्या कोई सवाल पूछेगा चीन ने कुरुना को फलाया और पूरी तरह से कंट्रोल कर लिया अपनी जी डीपी में रिकॉर्ड बढ़ोतरी कर ली चीन से सब कुछ तो ले ही लिया है सीख भी ले लो देश में सब आत्म मुगदिता के शिकार हैं सबको अपनी अपनी तारीफ चाहिए कुछ ने तारीफ जो कोरुना की पीडा से गुजरे हैं जिन्होंने कोरुना से मरे हुए लोगों को शमशान में जलते देखा है जिन्होंने कतार में लंबी लाशे देखी हैं वो जान जाएंगे कि मैं क्या कह रही हूँ और क्यूं कह रही हूँ चलते हैं राम राम जहिन दूआ सलाम